हेलो बच्चों, आज हम इंग्लिश का टेंथ चैप्टर जिसका नाम है pretty as a picture, इसके हम क्वेश्चन करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। एंड इससे पहले मैंने बाकी चैप्टर्स एक्सप्लेन करके उसके क्वेश्चन भी दे दिए हैं, अगर वो आप नहीं देखे तो देख लो, ठीक है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सभी चैप्टर्स के आपको वीडियोस मिल जाएंगे, सभी सब्जेक्ट्स के वहाँ पे मैंने दे के रखा है क्वेश्चंस और एक्सप्लेन भी किया है, तो आप पहले वो देख लो, ताकि आप अगर वो पहले देख लोगे तो आपके पीछे के चैप्टर्स भी हो जाएंगे, तब आपके फुल मार्क्स आएंगे। ओके, तो आप वो, वो पहले देख लो वो वीडियोस, उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। और इस चैप्टर जिसका नाम है pretty as a picture, इसके मैंने क्वेश्चन आंसर्स आपके लिए लिख के रखा है। तो आप एक काम करो, आप पेंसिल और बुक फटाफट लेके बैठ जाओ और जो, जो भी क्वेश्चन आंसर्स है आप लिख लो, ठीक है। तो चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है, क्या है देखो यहाँ पे pretty as a picture. पहला क्या है, with the help of the calendar, आपको मतलब कैलेंडर जो आपके घर में जिसमें डेट तारीख नहीं दी होती है उसकी मदद से क्या करना है। एक है find out how many Fridays there are in this year, मतलब कि आपको पता लगाना है कि ये साल में, मतलब अभी कौन सा साल है, 2020, 2020 में कितने फ्राइडे हैं, कितने शुक्रवार है। तो आंसर क्या है देखो, there are 52 Fridays in this year, मतलब कि, अ, 52 फ्राइडेज, 52 शुक्रवार है ये साल में 2020 में। ओके, आगे बी क्या है देखो, how many of this Fridays you will spend in school, मतलब कि कितने आप जो शुक्रवार है, कितने दिन, अ, जो शुक्रवार के हैं आप स्कूल में गुजारोगे। तो देखो बच्चों, इसका आंसर थोड़ा अलग है, क्या है, because of the lockdown we are going to spend most of the Fridays at home, मतलब कि लॉकडाउन की वजह से, अ, अब ज़्यादातर हम जितने भी फ्राइडे हैं, जितने भी शुक्रवार हैं, हम घर पे गुजारेंगे। ओके, अभी चलो आगे देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पे देखो क्या है, mention the things that make, क्या है, एक है अ क्लास अनटाइडी, मतलब कि आपको ऐसी चीज बताना है जो एक क्लास को गंदा करती है। क्या आंसर देखो, crooked desk and benches, papers and pencil stubs thrown on the floor makes a class untidy, मतलब बच्चों की, अ, जो इधर उधर बेंच रखी हुई रहती है और जो पे-, अ, पेपर, पेपर मतलब पेपर के जो फटे टुकड़े रहते हैं, पेंसिल टूटी हुई, अ, जो, जो ज़मीन पर फेंकी रहती है, ये सब चीज़ें एक क्लास को गंदा करती है। ओके, आगे देखो आगे क्या है, बी में क्या है, बी है अ पर्सन अनटाइडी, मतलब आपको ऐसी चीज बताना है जो एक इंसान को गंदा करती है। आंसर क्या है, ribbons undone, shirts hanging out, shoe laces open and belts askew makes a person untidy, मतलब कि बच्चों जो देखो रिबन, अ, बच्चे लोग अपने बाल में बांधते हैं वो, और देखो शर्ट अगर इन नहीं की हो बाहर निकली रहती है, आपके जो, अ, जूते के लेस है वो खुले रहते हैं, या तो आपका जो बेल्ट है वो खुला रहता है, तो ये सब चीज़ें एक इंसान को गंदा बनाती है, गंदा, गंदा दिखता है एक इंसान, ठीक है। अभी आगे चलो, आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है आपको। यहाँ पे देखो क्या है, थर्ड में क्या है, write any five things you do to tidy up your house, मतलब आपको पांच ऐसी चीजें बतानी है जो आप करते हो अपने घर को साफ सुथरा रखने के लिए, ठीक है। तो देखो आंसर क्या है, क्या है? Keep all the things in proper place and arrange all things in neat way. मतलब कि आप सभी चीज़ों को आ, सही जगह पर रखो और सभी चीज़ों को साफ रखो। सेकंड क्या है देखो, clean the house every day, मतलब हर रोज घर को साफ रखो। थर्ड क्या है, do not throw garbage और वेस्ट here and there, मतलब कि कचरा कचरा आप इधर उधर मत फेंको। फिर फोर्थ क्या है, dispose all waste properly and keep the house clean, मतलब कि जो भी कचरा है उसको अच्छे से कचरे में डालो और घर को साफ रखो। फिफ्थ क्या है, we should also be neat and hygiene, और अपने आप को भी साफ सुथरा रखना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं जिससे हमारा घर, हमारी जो घर की जगह वो साफ रहती है। ओके, अभी आगे देखो, आगे क्या है, यहाँ पे देखो क्या है, क्या दिया हुआ है। फोर्थ क्या है, how may how much time do you need to get ready for school, write in the following table. मतलब आपको बताना है कितना टाइम आपको स्कूल के लिए रेडी होने में लगता है, आपको यहाँ पे ये टेबल में बताना है। देखो टास्क टाइम टेबल, मतलब आप स्कूल जाने से पहले कौन कौन सा काम करते हो और उसमें टाइम कितना लगता है वो बताना है। क्या है देखो, पहला है बच्चों ब्रशिंग, मतलब ब्रश करना, जो आप सुबह ब्रश करते हो उसमें कितना टाइम लगता है, उसमें लगता है बच्चों पांच मिनट, तो आपको पांच मिनट लगेगा। फिर सेकंड क्या, बाथिंग, बाथिंग मतलब बच्चों नहाना, तो नहाने में आपको कितना टाइम लगता है, पंद्रह मिनट। आप स्कूल जाने से पहले नहाते हो ना, फिर नहाने के बाद क्या करते हो आप, ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट करने में आपको मतलब नाश्ता करने में कितना टाइम लगता है, दस मिनट। और देखो फिर क्या है आपको ड्रेसिंग, अब फिर कपड़ा आप पहनोगे, यूनिफॉर्म पहनोगे स्कूल जाने के लिए, यूनिफॉर्म पहनने में जो ड्रेसिंग में कितना टाइम लगेगा, पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट में तो हो जाएगा आपका, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। Use the following phrases in your own sentence, मतलब आपको ये सब जो है यहाँ पे आपको कुछ फ्रेज दिया है, इसको अपने इसे वाक्य में प्रयोग नहीं बोलते हिंदी में, वैसा है ये। क्या है पहला, pretty as a picture, pretty as a picture मतलब कि सुंदर तस्वीर जैसा। आंसर क्या है देखो, after they had hung the new curtains the room looked as pretty as a picture, मतलब कि जब उन्होंने नया पर्दे को टांग दिया तो जो कमरा था वो एक तस्वीर के जैसा सुंदर दिखने लगा था, ठीक है। देखो सेकंड क्या है, स्पिक एंड स्पेन। आंसर क्या है, the whole house was spick and span before Diwali, मतलब कि कि पूरा घर एकदम गंदा था दिवाली से पहले। फिर देखो दिवाली में सफाई करते हैं ना, घर को साफ करते हैं, तो वही यहाँ पे बताया सेंटेंस में। अब ये as clean as a whistle, तो आंसर क्या है देखो, the mirror is as clean as a whistle, मतलब कि जो मिरर मतलब जो शीशा है वो बहुत ही साफ सुथरा है, ठीक है। आगे देखो आगे क्या है, देखते हैं आगे, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है आपको, when do we say the following, describe one situation when you will say, मतलब कि आप ये सब चीजें कब बोलोगे आपको बताना है। देखो दैट्स नॉट फेयर, मतलब कि ये सही बात नहीं है, ये आप कब बोलोगे। आंसर क्या है, we say this phrase when we are cheated by someone, मतलब हम ये बात तब बोलते हैं जब कोई हम हमसे चीट करता है, हमारे साथ कुछ गलत काम करता है, तब हम बोलते हैं कि ये सही नहीं है। आगे क्या सेकंड, दैट्स मच बेटर, मतलब कि ये बहुत अच्छा है। क्या ये इसका क्या रहेगा answer, we say this phrase when we are happy, मतलब हम ये बात जब तब बोलते हैं जब हम खुश रहते हैं, जब कोई हमारे साथ अच्छा करता है तब हम ये बात बोलते हैं, ठीक है। आगे देखो आगे क्या है, सेवेंथ क्या है, यहाँ पे देखो क्या है, write where you will put the following, मतलब आपको क्या लिखना है कि ये चीजें आप कहाँ पे डालोगे वो आपको लिखना है। तो देखो क्या है, पेंसिल, पेंसिल आप कहाँ पे रखोगे, कंपास, जिसमें आप अपना सब पेन वेन रखते हो कंपास में, उसमें रखोगे। सेकंड क्या है, कप, कप जो चाय पीने वाला वो आप कहाँ पे रखोगे, किचन में, किचन में रखते हैं कप, वो तो पता है। फिर क्या है, बनाना पील, मतलब केले का छिलका, केले का छिलका आप कहाँ पे डालोगे, डस्टबिन में, मतलब कूड़ेदान में। फोर्थ क्या है, डॉल, डॉल मतलब बच्चों गुड़िया, जो डॉल से बच्ची लोग खेलते हैं, वो कहाँ रहेगा, टॉय बॉक्स, मतलब खिलौने के बॉक्स में रहेगा, खिलौने की पेटी में रहेगा, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या दिया हुआ आपको, यहाँ पे देखो लास्ट क्या है, लास्ट है eight list five of your favourite stories, मतलब आपको आपकी पाँच आपकी जो फेवरेट जो पसंदीदा कहानी है वो आपको बतानी है। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, आप चाहो तो अपने मन से भी आप लिख सकते हो जो चीजें आपको पसंद है। देखो पहला क्या है, सिंदबाद द सेलर, ये सिंदबाद सेलर बहुत ही मशहूर कहानी है, ये आपको इंग्लिश में स्टार्टिंग में ये चैप्टर है भी। हाँ, फिर सेकंड क्या, अलादीन, अलादीन के बारे में आपने भी सुना होगा, अलादीन का चिराग। फिर क्या है, स्नो वाइट, स्नो वाइट देखो ये भी है, ये डिज्नी की कहानी है, ठीक है। आगे क्या है, सिंड्रेला, सिंड्रेला भी देखो एक ये कहानी है डिज्नी की, इसकी कार्टून भी है, आप देख सकते हो। फिर क्या, पिनो-, पिनोकियो, पिनोकियो भी आप देख सकते हो, ये, अ, आता है कार्टून इसका। ये बच्चा जो है ना, पिनोकियो में एक बच्चा रहता है जो झूठ बोलता है, उसकी नाक लंबी हो जाती है, ठीक है। ये ऐसी कहानी है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेना और रिवाइज कर लेना अच्छे से, और ताकि आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.